नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के दो डीएसपी का ट्रांसफर, Bihar में तेल की कीमत में मिली राहत। Bihar में तेज आंधी के साथ बारिश, ओले भी गिरे। Bihar में मिले कोविड 19 के पांच नए मामले। तीस मई से ऑटो से चलना होगा महंगा। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के दो डीएसपी का ट्रांसफर, बीते दिन Bihar में बड़ा प्रशासनिक फेरबदल देखने को मिला। इस संबंध में गृह विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है, जिसके तहत ही Bihar के दो डीएसपी का ट्रांसफर किया गया है, जिसके तहत ही विशेष शाखा के पुलिस उपाधीक्षक सुजीत कुमार चौधरी को उप समादेष्टा एसडीआरएफ के पद पर पदस्थापित किया गया है। वहीं विशेष शाखा के पुलिस उपाधीक्षक विजय प्रकाश सिंह को उप समादेष्टा एसडीआरएफ बनाया गया है। इससे पहले भी Bihar में बड़ी संख्या में डीएसपी का तबादला देखने को मिला था। Bihar में तेल की कीमत में मिली राहत। बीते दिन केंद्र सरकार की तरफ से तेल के दाम में राहत देने के बाद आज से Bihar वासियों को भी बड़ी राहत मिली है, जिसके तहत ही आज से नए दाम लागू हो गए हैं। तेल कंपनियों ने रविवार को petrol और डीजल के रेट जारी कर दिए, जिसके मुताबिक आज petrol और डीजल की कीमत में आठ दशमलव सात एक रुपए और छह दशमलव सात सात रुपए की कमी हुई है। प्रदेश में आज पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव एक सात रुपए प्रति लीटर और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव आठ दो रुपए प्रति लीटर रही। वहीं पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर देखने को मिला। यहाँ पेट्रोल की कीमत में नौ दशमलव पाँच एक रुपए और डीजल की कीमत में सात दशमलव पाँच एक रुपए की कमी हुई है। Bihar के अन्य जिलों में भी तेल के दामों में बड़ी राहत मिली है। Bihar में यातायात नियमों का उल्लंघन करना पड़ा महंगा। Bihar में यातायात नियमों का उल्लंघन हर दिन के साथ बढ़ते ही जा रहा है। ओवर स्पीडिंग, ओवरलोडिंग और हेलमेट सीट बेल्ट जांच के लिए लगातार विशेष जांच अभियान चलाए जा रहे हैं। इसी के तहत बीते दिन भी ओवर स्पीडिंग, ओवरलोडिंग और हेलमेट सीट बेल्ट जांच किया गया। इस दौरान यातायात नियमों के उल्लंघन और मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के तहत कुल तीन सौ उनचालीस वाहन चालकों पर कार्रवाई की गई, जिसमें छत्तीस वाहनों को जब्त किया गया। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने कहा कि ओवर स्पीडिंग की वजह से आए दिन विभिन्न सड़क दुर्घटनाओं में लोगों की जान जा रही है। इतनी तेज गाड़ी क्यों चलाए कि मौत आगे और जिंदगी पीछे रह जाए। अभियान के दौरान बस एवं ऑटो में क्षमता से अधिक यात्रियों के परिवहन और अन्य व्यावसायिक वाहनों, ट्रक आदि में ओवरलोडिंग किए जाने पर संबंधित चालक, वाहन मालिक पर जुर्माना भी लगाया गया। ग्रेजुएट चाय वाले की अब अक्षरा सिंह हुई मुरीद। Bihar की राजधानी पटना में इन दिनों ग्रेजुएट चाय वाली की चर्चा खूब हो रही है। आलम कुछ यूं है कि लोग अब ग्रेजुएट चाय वाली से प्रभावित होकर खुद ही चाय की दुकान खोलने लगे हैं। चाय वाली की लोकप्रियता इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि बीते दिन खुद अक्षरा सिंह प्रियंका से मिलने पहुंची। बोरिंग कैनाल रोड पहुंची अक्षरा सिंह ने प्रियंका के हाथ की बनी चाय पी और कहा कि प्रियंका को देखकर बहुत गर्व होता है, देश की बेटियां आगे बढ़ रही हैं, सभी लड़कियों को प्रियंका से मिलकर प्रेरणा लेनी चाहिए। अक्षरा ने प्रियंका के एक कप चाय के बदले इक्कीस सौ रुपए दिए। हालांकि प्रियंका ने वो पैसे लेने से मना भी किया, लेकिन अभिनेत्री ने कहा कि ये आशीर्वाद है, रख लो। उन्होंने कहा कि इतना नाम कमाओ कि अगली बार जब मैंने चाय पी तो इसके और भी ज्यादा कीमत दूं।
उन्हें देखने के लिए चौराहे पर भीड़ लग गई थी। इसकी वजह से कुछ देर के लिए जाम भी लग गया था। Bihar में तेज आंधी के साथ बारिश, ओले भी गिरे। Bihar में तपती गर्मी के बीच लोगों को बड़ी राहत मिली है। बीते कुछ दिनों से Bihar का मौसम बेहद ही सुहाना बना हुआ है। पटना सहित राज्य के अधिकांश जिलों में गरज और आकाशीय बिजली के साथ हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई। तेज हवा के कारण कहीं पेड़ तो कहीं बिजली के पोल उखड़कर गिर गए। शनिवार की रात बिगड़ा मौसम रविवार की सुबह तक खराब रहा। Bihar के कई जिलों में प्री मानसून में तेज हवा और आकाशीय बिजली की कड़क ने लोगों की नींद उड़ा दी। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य में पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी हवा का प्रवाह हो रहा है। इसकी गति 10 से 12 किलोमीटर प्रति घंटे की है। वहीं बंगाल की खाड़ी से नमी युक्त हवाएं Bihar में आ रही है। इसके साथ ही एक पूर्व पश्चिम ट्रफ रेखा उत्तर पश्चिम राजस्थान में बने हुए चक्रवाती परिसंचरण क्षेत्र में हरियाणा, उत्तर प्रदेश, Bihar, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और मेघालय होते पूर्वी असम तक गुजर रही है। इन मौसमी कारणों के प्रभाव से राज्य में बारिश का माहौल बन रहा है। Patna airport पर एलिवेटेड रोड पर हुआ बड़ा हादसा। बीते दिन Patna airport पर एलिवेटेड रोड कई मजदूरों के लिए काल बन गई। ज्ञात हो कि इन दिनों हवाई अड्डे के बिल्डिंग निर्माण का काम हो रहा है। इस दौरान ही बड़ा हादसा हो गया। बताया जा रहा है कि यह हादसा तब हुआ जब मजदूर एलिवेटेड रोड पर काफी ऊंचाई पर बीम बांध रहे थे। इस दौरान पाई के ऊपर बीम बनाने के लिए बंधा हुआ सरिया सेंटरिंग के झुक जाने से नीचे काम कर रहे मजदूरों के ऊपर असंतुलित होकर गिर गया। वहीं हादसा होने के पीछे निर्माण मानकों की अनदेखी सामने आ रही है। Patna airport पर टर्मिनल बिल्डिंग के निर्माण का जिम्मा नागार्जुन कंस्ट्रक्शन कंपनी को दिया गया है। घटना को लेकर एयरपोर्ट प्रशासन, कंस्ट्रक्शन कंपनी और ठेकेदार की तरफ से अब तक कोई पक्ष नहीं आया था। वहीं इस हादसे के बाद क्षेत्र में अफरा तफरी मच गई है, जिसमें दो मजदूरों की जान भी चली गई है, जबकि एक गंभीर रूप से घायल है। घायल का इलाज चल रहा है। मृतक के परिजनों में कोहराम मच गया है। बाढ़ से निपटने के लिए प्रशासन ने शुरू की तैयारी। Bihar में मानसून राहत के साथ साथ कई जिलों के लिए आफत का पहाड़ भी लेकर आई है, क्योंकि हर साल Bihar का एक बड़ा वर्ग बाढ़ की समस्या से जूझता ही है। हालांकि इस बार सरकार ने अभी से ही तैयारियां तेज कर दी है। संभावित बाढ़ से निपटने के लिए जिला प्रशासन ने आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से निर्धारित मानक के अनुसार सभी व्यवस्था कर ली है। जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने कहा है कि आपदा की स्थिति में सामान्य जनजीवन प्रभावित ना हो, ये सुनिश्चित किया जाएगा। इसके लिए जिला प्रशासन तत्पर और प्रतिबद्ध है। शनिवार को अधिकारियों के साथ बैठक करने के बाद डीएम ने निर्देश दिया कि लोगों को जो परेशानी हो रही है, पिछले साल बाढ़ आने की वजह से भी जो परेशानी हुई थी, इस बार वो नहीं होनी चाहिए। इसके लिए पहले से ही तैयारी शुरू कर दे। इसके लिए जो संसाधन है उसका अभी से ही भौतिक सत्यापन कर ले। Bihar में मिले कोविड 19 के पाँच से कम मामले। Bihar समेत देश भर में कोविड 19 के मामलों में लगातार उतार चढ़ाव जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर तीन मामलों की पुष्टि हुई, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या बयालीस पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो पटना में एक, वेस्ट चंपारण में दो मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर इक्यानवे हजार तीन सौ दो सैंपल की जांच हुई। वहीं दो मरीज इस दौरान ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। वहीं अगर हम देश भर की बात करें तो कोविड 19 के ताजा मामलों में 2226 नए मामलों की पुष्टि हुई है। बीपीएससी पेपर लीक मामले में कोचिंग संचालकों की संदिग्ध भूमिका। बीपीएससी पेपर लीक मामले के बाद नींद में बैठी सरकार अब जाग गई है, जिसके बाद से ही इस मामले में संलिप्त लोगों की तलाश की जा रही है। इसी कड़ी में हर दिन के साथ एक के बाद एक खुलासे भी हो रहे हैं। इस बीच अब बीपीएससी की सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के पेपर लीक मामले में राजधानी के कई कोचिंग संचालकों को संदिग्ध माना गया है और उनकी संदिग्ध भूमिका का पता चला है। आर्थिक अपराध इकाई द्वारा गिरफ्तार किए गए अभियुक्त की पूछताछ में वायरल प्रश्न पत्र को सॉल्व कर परीक्षार्थियों तक पहुंचाने और छात्रों से राशि वसूली में इनकी बड़ी भूमिका सामने आ रही है। इसको देखते हुए ईओयू ने इन संदिग्ध कोचिंग संचालकों के विरुद्ध साक्ष्य जुटाना शुरू कर दिया है। ईओयू सूत्रों के मुताबिक पेपर सॉल्वर को एक से डेढ़ लाख रुपए दिए जाने का सौदा हुआ था। वहीं दूसरी तरफ बीपीएससी पेपर लीक मामले में रिमांड पर दिए गए कृषि विभाग के सहायक राजेश कुमार और औरंगाबाद निवासी सुधीर कुमार सिंह की रिमांड शनिवार को पूरी हो गई। तीस मई से ऑटो से चलना होगा महंगा। Bihar राज्य ऑटो रिक्शा टेम्पू चालक संघ एक्टू के उपाध्यक्ष नवीन मिश्रा और पटना जिला ऑटो रिक्शा चालक संघ सीटू के महासचिव बिजली प्रसाद ने शनिवार को संयुक्त बयान जारी कर ऑटो से चलना महंगा बताया है, जिसके तहत ही तीन वर्षों में ऑटो चालक तीसरी बार अपने किराए में मनमानी वृद्धि करते देखे जाएंगे। तीस मई से दो से तीन रुपए प्रति स्टॉप ऑटो किराए की वृद्धि होगी। साथ ही पंद्रह से बीस फीसदी तक हर रूट में रिजर्व ऑटो किराया बढ़ेगा। इससे पहले बीते वर्ष जून में भी ऑटो किराए में एक से दो रुपए प्रति स्टॉपेज की वृद्धि ऑटो चालकों ने बिना आरटीए और परिवहन विभाग के इजाजत से कर दी थी। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में भी किराए में दस से बीस फीसदी तक की वृद्धि कर चुके हैं। पच्चीस मई को विभिन्न ऑटो यूनियनों के साथ बैठक की जाएगी। छब्बीस मई को पॉइंट टू पॉइंट किराया सूची जारी की जाएगी, जो वर्तमान किराए के प्रति स्टॉपेज दो रुपए अधिक होगा, जबकि रिजर्व ऑटो किराए में पंद्रह से बीस फीसदी की वृद्धि होगी। पटना हाईकोर्ट में शुरू हुई गर्मी की छुट्टी। पटना हाईकोर्ट में गर्मी की छुट्टियां हो गई हैं, जिसके तहत ही पटना हाईकोर्ट ने तेईस मई से उन्नीस जून तक गर्मी की छुट्टी का ऐलान किया है। पिछले शुक्रवार को कोर्ट के कार्य करने का अंतिम दिन था। अवकाश के दौरान हाईकोर्ट में लंबित आपराधिक मामलों की सुनवाई के लिए वेकेशन कोर्ट चलेगा, जिसमें अत्यावश्यक मामलों की सुनवाई की जाएगी। वेकेशन बेंच में हर सप्ताह सोमवार से गुरुवार तक अत्यावश्यक मामलों की सुनवाई की जाएगी। कोर्ट के इस काम करने का समय सुबह साढ़े आठ बजे से दोपहर के डेढ़ बजे तक होगा। अवकाश के दौरान नए मामलों को दायर करने के लिए ई फाइलिंग पोर्टल चालू रखा गया है। बंगाल की सीमा में चला Bihar पुलिस का बुलडोजर। पश्चिम बंगाल की सीमा में Bihar पुलिस का बुलडोजर चला है। दरअसल Bihar पुलिस पर बंगाल पुलिस प्रशासन को बिना सूचना दिए बीस घरों को ध्वस्त करने के लिए बुलडोजर का इस्तेमाल करने का आरोप लगा है। भाजपा का टीएमसी पर आरोप है कि Bihar पुलिस की मदद से शुक्रवार की शाम मालदा के हरिश्चंद्रपुर स्थित सादली चक पंचायत के सहारा बहार इलाके में बीस घरों को ध्वस्त किया गया है। हरिश्चंद्रपुर के दो नंबर ब्लॉक के सहारा बेहरा मौजा के सादली चक ग्राम पंचायत अंतर्गत राज्य सड़क के किनारे करीब सत्तर साल से बीस परिवार गुजर बसर कर रहे थे। ये लोग कच्चे घरों में रहकर किसी तरह गुजारा करते थे। इनके पास कोई अपनी जमीन भी नहीं है।
राजद ऑफिस के बाहर मोदी और सीबीआई के खिलाफ लगा पोस्टर। लालू प्रसाद यादव के ऊपर सीबीआई की छापेमारी के बाद ही राजद समर्थकों का गुस्सा फूटने लगा है। छापेमारी के दौरान भी सीबीआई की टीम के खिलाफ राजद समर्थकों ने खूब बवाल काटा था और अब राजद के कार्यकर्ताओं ने पार्टी दफ्तर के बाहर एक पोस्टर लगाया है, जिसमें सीबीआई को एक बार फिर से तोता बताते हुए पीएम नरेंद्र मोदी का पालतू बताया है। इस पोस्टर में सीधे तौर पर दस सर्कुलर आवास की तस्वीर है, जहां लालू प्रसाद यादव की एक बड़ी सी कटआउट भी इस पोस्टर में साफ दिख रही है। दूसरी तरफ नीतीश और तेजस्वी यादव की तस्वीर लगाई हुई है, जिसमें दोनों आपस में बात कर रहे हैं। साथ ही साथ नरेंद्र मोदी की एक पोस्टर लगी हुई है, इसके हाथ में पिंजरे में एक बंद तोता है, यानी कि सीबीआई और ईडी है। Tejpratap की जनशक्ति हिंद फौज दिलाएगी गरीबों को न्याय। लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और राजद नेता Tejpratap यादव अक्सर अपने ट्वीट को लेकर सुर्खियों में बने रहते हैं। इसी कड़ी में अब एक बार फिर से Tejpratap ने धमाकेदार ट्वीट किया, जिसने एक बार फिर से सबका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किया है। इस ट्वीट को लेकर उन्होंने न केवल विरोधियों पर निशाना साधा, बल्कि अपनी पार्टी के भीतर के विरोधियों को भी दो टूक नसीहत दे डाली है, जिसके तहत ही उन्होंने तल्ख लहजे में लिखा कि यात्रा नहीं अब रण होगा, युद्ध बड़ा भीषण होगा, जनशक्ति हिंद फौज लड़ेगा गरीबों को न्याय दिलाने के लिए, जय हिंद। इससे पहले उन्होंने ट्वीट कर सीएम नीतीश कुमार पर भी निशाना साधा था। ट्वीट में Tejpratap ने दो कार्टून पोस्टर पोस्ट किए थे। दूसरे पोस्टर में पाखंडी है सरकार, पिछड़ा Bihar के नाम से तुकबंदी भी की गई है। ऋषभ पंत ने दिल्ली कैपिटल्स की हार का ठीकरा फोड़ा इनके सिर। आईपीएल 2022 के उनहत्तरवें मुकाबले में मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स को पांच विकेट से हरा दिया। मुंबई की इस जीत से दिल्ली का प्लेऑफ में पहुंचने का सपना टूट गया, तो वहीं रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर प्लेऑफ में पहुंचने वाली चौथी टीम बन गई है। उनसे पहले गुजरात टाइटंस, राजस्थान रॉयल्स और लखनऊ सुपर जायंट्स नॉकआउट मुकाबले के लिए क्वालिफाई कर चुकी है। दिल्ली के कप्तान ऋषभ पंत ने इस हार के पीछे की बड़ी वजह बताई है। पंत ने मैच के बाद कहा है कि इस मैच में कई बार मैच में गलतियां देखने को मिली है। कई बार ऐसा लग रहा था कि मैच हमारे पक्ष में है, लेकिन हमने अहम मौके पर मैच को अपने हाथ से फिसलने दिया। ये बहुत कठिन है, लेकिन इस हार को हमें स्वीकार करना होगा। जब डेविड बल्लेबाजी करने आए तो पहली गेंद पर मुझे लगा कि रिव्यू लेना चाहिए था, लेकिन जो फील्डर सर्कल में थे उन्हें लगा कि एज नहीं लगा है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है, इनके नाम है रंजीत मिश्रा, रामनवमी मांझी, मंतोष यादव, प्रभात कुमार, दुर्गेश कुमार, दीपक कुमार, नवनीत कुमार, उमाशंकर कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार इस बार आईपीएल में किस टीम के जीतने की सबसे ज्यादा संभावना है? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।